भक्तपुर जिसे अक्सर भक्तों का शहर कहा जाता है। नेपाल का एक एतिहासिक और सांस्कृतिक रूप से सम्रिध शहर है जो काठमांडू घाटी में स्थित है। नौवी शताबदी के इतिहास के साथ भक्तपुर अपनी अच्छी तरह से संरक्षित मध्ययुगीन वास्तुकला, प्राचीन मंदिरों और जीवन संस्कृती के लिए प्रसिद्ध है। शहर के सबसे प्रसिद्ध स्थलों में से एक भक्तपुर दर्बार स्क्वायर है जो यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल है। यह चौक उतक्रिष्ट महलों, आंगनों और जटिल नकाशीदार मंदिरों से सुशोभित है, जो शहर की वास्तुकला और कलात्मप उतक्रिष्टता को प्रदर्शित करता है। पचपन विंडो पैलेस, वत्सला मंदिर और न्याता पोला मंदिर इस चौक के दर्शनिय आकर्शनों में से हैं। भक्तपुर अपनी मिट्टी के बरतनों और शिल्प कौशल के लिए भी जाना जाता है। शहर में मिट्टी के बरतन बनाने की एक सम्रिध परंपरा है। और आप शहर की संकरी गलियों में कारीगरों को पारंपरिक तरीकों का उप्योग करके मिट्टी के बरतन बनाते हुए देख सकते हैं। भक्तपुर के मूल निवासी नेवारों ने सदियों से अपनी अनूठी संस्कृती और परंपराओं को संदक्षित रखा है। शहर पूरे वर्ष कई जीवन त्योहारों और संस्कृतिक कारेक्रमों का आयोजन करता है जिसमें प्रसिद्ध डिसकेट जात्रा भी शामिल है जो नेपाली नव वर्ष का प्रतीक है और इसमें रत जुलूस और विभिन्न समारों शामिल होते हैं। खुल मिलाकर भक्तपर नेपाल की सम्रिध संस्कृतिक विरासत की जलक पेश करता है जो इसे इतिहास के प्रती उत्साही और प्राची नेपाली संस्कृति का प्रामानिक अनुभव चाहने वाले यात्रियों के लिए एक आकर्शत गंतव्य बनाता है।